आईए मिलकर हम बहुत प्यार से एक भजन पुच्छान करेंगे जो भजन मैं आपसे बुलवा रहा हूँ यह स्वामी रामतीर्थ का भजन है स्वामी रामतीर्थ प्रोफेसर थे हिंदुस्तान पाकिस्तान जब एक था तब वो लाहोर में प्रोफेसर थे तीर्थ राम नाम था उनका भक्ति जिंदगी में जागी तो सन्यासी हो गया तो उनका नाम फिर तीर्थ राम से रामतीर्थ हो गया लेकिन बहुत प्यारे सादक थे स्वामी विवेकानंद और स्वामी रामतीर थे दो ही व्यक्ति हुए जिन्होंने हिंदुस्तान का नाम विदेशों में बहुत उचा किया तो वो एक बार जब गंगा के किनारे बैठे वे थे दियान में बैठे वे और अचानक दियान तूटा तो आख से आशू बैने लगे भावकता में उस समय उन्होंने ये भजन कहा था उस समय जातर उर्दु चलती थी तो इसमें कुछ उर्दु के शब्दें आईये मिलकर उचान करें तेरे करम से बेब रया मतलग तेरी दया से हे दुनिया के दाता हे मेहर करने वाले भगवान क्या नहीं मिलता मेरी खुद की जोली छोटी पड़ती है पर तेरी देन बहुत बड़ी है तेरे करम से बेब रया कौन सी शे मिले नहीं तेरे करम से बेब रया कौन सी शे मिली नहीं जोली ही मेर अंग है जोली ही मेर अंग है तेरे रहा कमी नहीं तेरे करम से बेब रया जीने कुझी रहा मैं मालक तेरे बगेर जी मालक तेरे बगेर जी मालक तेरे बगेर जी मालक तेरे बगेर जी जिन्द के जिस जाये शक्त जिन्द के जिस ए शक्त ऐसी तो जिन्द के जिन्द के जिन्द के जिन्द के जिन्द के जिन्द को ऐसी तो जिन्द के जिन्द के जिन्द को तेरे करम से बेब रया अब से पुकारता है जल सुनता मगर कोई नहीं अब से पुकारता है दिल सुनता मगर कोई नहीं सुनता मगर कोई नहीं सुनता मगर कोई नहीं तेरे शिवा कोई नहीं मेरा तो इस जान में तेरे शिवा कोई नहीं तेरे शिवा कोई नहीं मेरा तेरे शिवा नहीं माना के मैं गरीब हूँ माना के मैं फकीर हूँ यह बड़ा ही मारमिक और भावक तावरा बजन है क्योंकि स्वामिरामतिर्ट जिस तरह से भावक हो गए वो एक तरक कभी भी थे बहुत बड़े दार्षनिक भी थे बहुत अच्छे लेखक भी थे भगवान का नाम जबते जबते रात में सो जाते थे सोते सोते भी भगवान की याद में आख से आसु बैते रहते थे कभी कभी थो उनका सुबर तकिया देखते थे तो आसों से भीगा होता था सरदार पूरण सिंग उनके बहुत प्यारे शिश्य थे सरदार पूरण सिंग भी बहुत बड़े लेखक थे सच्ची वीरता नाम का निबंद बच्चे पढ़ते हैं स्कूलों में तो उनका लिखा हुआ है सरदार पूरण सिंग का तो वो अपने गुरु को आसपास होते थे कोई कश्ट न पहुँद लेकिन स्वामी रामतीर थे ऐसे मस्ती में रहते थे कोई आकर पूचता था कि क्या बजा तो बोलते थे एक दो गंटे बाद पूचो तो भी बोलते थे एक तो कोई कहता था मारा जैसी कौन सी गड़ी पहन रखी आपने जिसमें एक ही बजता दो बजते ही नहीं तो मुस्करा कर बोलते थे इस पूरी दुनिया में तो मुझे लगता है भगवान ही एक बज़ रहा है बाद के तो कोई बज़ी नहीं रहा है उसका ही नाम बज़ रहा है मुझे और तो कुछ सुनाई देता ही नहीं तो क्योंके बज़ने की बात पूशते हो तो बज़ने में तो भगवान का नाद ही बज़ रहा है तो बहुत मस्ती में रहते थे लेकिन जब ये बज़न वो गा रहे थे तो उन्होंने उस रूप में कहा कि जैसे गरीब दुनिया को देखता है लेकिन दुनिया गरीब को नहीं देखती कि ऐसा लगता है भगवान पूरी दुनिया तो मुझे से दूर होई गई है तुम भी मुझे बूल गए बड़े प्यारे शफद हैं किस शायर ने लिखा के मुझे गम नहीं के बदल गया जमाना मुझे गम नहीं के बदल गया जमाना मुझे जन्म देने वाले तू कहीं बदल न जाना के जीवन देने वाले भगवान तू न बदल जाना तू अगर मुँ फेर लेगा जैसे कबीर कहते हैं करवट भला न करवट तेरी हाथ पकड़ सुन विंती मेरी के करवट पर कटके मर जाना अच्छा लेकिन तू जो पलट के देखता वे नहीं तेरा द्यान मुझ पर है ही नहीं बगवान तूने जो मुझ फिर लिया इस तरह से जिन्द की जीना अच्छा नहीं तेरी करपा साथ रहे और फिर जीवन चले तो बहुत अच्छा तो शब्द देखिए इनके बहुत प्यारी शब्द है माना के मैं गरीब हूँ माना के मैं खसीर हूँ माना के मैं खसीर हूँ माना के मैं गरीब हूँ, माना के मैं फकीर हूँ माना के मैं फकीर हूँ मुझसे नए फिरूठी, मुझसे नए फिरूठी जैसे मेरा कोई नहीं, जैसे नए फिरूठी जैसे मेरा कोई नहीं, जैसे नए फिरूठी बेड़े लेया